हेलो फ्रेंज वेलकम टो वाइज इन्वेस्टर व्योर्ज इस वीडियो में हम कमर्शल बैंक सेक्टर से सिल्क बैंक लिमिटेद के स्टोरिकल रिटरंस का अनालेसिस करेंगे व्योर्ज ये बैंक एप्रेंट 4 1994 में इंकॉपरेट हुआ और बैंक कमर्शल और कंजूमर बैंकिंग और उससे रिलेटेट सर्फिसेज ओफर करता है अगरम बैंक की लौंट अपर्फॉर्मन्स की तब देखे तो बाइस साल के अर्से में बैंक का शेर प्राइज दो 0.59 रूपीज और शेर प्राइज आई 29.35 रूपीज का है इस तरहां एवरिज शेर प्राइज इस हर्से में 14.97 रूपीज किया है इस अबरी शेयर प्राइस पर 100 शेयर में इंशल इंवेस्मेंट 1497 रुपीज की होती है टोटल कैश्ट डिविडेंड कंपनी बैंक ने अपने शेयरोल्डर को नहीं पे किया और टोटल नंबर अफ शेयर भी 100 है लास्टे क्लोजिन प्राइस जो कि 0.89 रुपीज है टोटल इंवेस्मेंट वाल्यू 89 रुपीज की रह जाती है तो कि इस अर्से में 94.05 परसंट का लॉस है और येर और येर मैनस 4.2 का लॉस है शेयरोल्डर्स को अपनी इनेशल इंवेस्मेंट पर इसी तरह अगर मेडियम टर्म परफॉर्मंस की तब देखें तो सूरते हाल इस बैंक की इसी तरह है दसाल के रसे में शेयर प्राइस दो 0.59 रुपीज और शेयर प्राइस आए 2.75 रुपीज का है और एवरी शेयर प्राइस इस अर्से में 1.67 रुपीज की है इस अवरी शेयर प्राइस पर 100 शेयर में इनिशल इंवेस्मेंट 167 रुपीज की है टोटल कैश डिविडिन का बैंक टैम ने शेयर ओल्डर को कोई पे नहीं किया और टोटल नंबर अफ शेयर भी 100 है लास्टे क्लोजिंग प्राइस जो के 0.89 रुपीज है इस पर टोटल इंवेस्मेंट वाल्यू 89 रुपीज की होगी है यहनि 10 साल के अर्से में 46.7 परसन का शेयर ओल्डर को लॉस है और यर और 4.67 परसन का शेयर ओल्डर को अपनी इनिशल इंवेस्मेंट को लॉस है